नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद साथियों। मैं अतुल अवस्थी आज फिर से स्वागत करता हूं इस reasoning की शानदार लाजवाब जिंदाबाद क्लास में। लेकिन आज मैंने सोचा है कि आज जो संडे को मैं पेपर कराऊं तो आज मैं आप लोगों को कम से कम, कम से कम 60 से 70 सवाल कराऊं, वो भी स्पीड के साथ। तो यानी reasoning के, reasoning में हमें कम से कम 40 में 40 मार्क्स मिल जाए। अब जो एसएससी जीडी वाले हैं, तुम लोगों ने यूपी कांस्टेबल का reasoning का पेपर तो देखा ही होगा। भाई मन में क्यूरियोसिटी है कि आज छोड़ के कल परसों तुम्हारा भी पेपर है, तो कम से कम मन में क्यूरियोसिटी तो बहुत तेज पैदा हुई होगी कि सर reasoning का पेपर कैसे आ रहा है, क्योंकि तुम्हारी तो सारा दारोमदार टिका है reasoning और हिंदी पे, जैसे यूपी कांस्टेबल वालों का था। यानी अगर तुम लोगों ने सोचो कि अगर 20 में 20 तुमने reasoning कर दिया, 20 में 20 ये कर दिया, तो 50% तुम्हारा काम तो केवल दो सब्जेक्ट ने कर दिया, जिसे जो तुम्हें पहले से आता है और तुम उसमें कसम से तीरंदाज हो। तो आज का सेशन इंपॉर्टेंट नहीं, जबरदस्त इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये बात याद रखना कि यानी जितने तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे उन सारे क्वेश्चन का डिस्कशन हम लोग यहां पे करेंगे। और ये याद रखना, आज जो भी लोग हैं, आज का दिन खास है, वही टिकेगा जिसमें दम होगा, क्योंकि आज मैं स्पीड का जरूर ध्यान रखूंगा और आज 20-20 क्वेश्चन के सेट कराऊंगा। देखता हूं आप 20 क्वेश्चन क्या 15 मिनट में खत्म कर लेते हो, और अगर एक घंटे में 4 सेट खत्म कर देते हो, फिर भी अगर 3 सेट खत्म कर दिए तो ठीक है, वरना 15 चौको 60, ठीक है ना। तो वैसे भी 5 मिनट इधर हो जाता है और उधर, मतलब मैं 3 सेट फिर भी लेकर चल रहा हूं। 20-20 का अगर 3 सेट खत्म कर दिए तो सोच लेना कि तुम राजा हो, ठीक है ना। तो आज, आज आप लोग तैयार हो? बोलो तैयार हो तो एक बार जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ और बताओ सभी लोग अगर तैयार हो तो। आज वही टिकेगा जिसमें दम होगा, ये बात याद रखना। बात ऐसी है कि टेस्ट 1 होगा, टेस्ट 1 होगा और यहां पे सबसे बड़ी बात है कि देखते हैं किसमें कितना है दम। आज बात स्पीड की होगी, आज बात स्पीड की होगी। आज मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा। आज आप लोगों को मैं बार-बार कहता हूं कि आप जितने भी, मैंने आपको हमेशा बोला था ना, आज हिंदी में हर बच्चा कह रहा है कि सर वही चीज आई है जो हम लोगों ने क्लास में डिस्कस की है। तो अगर आप में जितने भी लोग मुझे सुन रहे हो, जल्दी से मैक्सिमम लोग मेरे साथ जुड़ जाओ और फिर मैं आज आपका पहला सवाल दिखाता हूं। तो अब मैं देर नहीं करूंगा, सीधे पहले सवाल की तरफ चल रहा हूं। जल्दी से मैक्सिमम लोग जुड़ जाओ, फिर मैं आज आपको पहला सवाल दिखाता हूं। और याद रखना, आज मैंने 20-20 के सारे, सारे सेट लगवाए, देखते हैं आप आज कितने सेट का जवाब कितनी जल्दी दे पाते हो, ठीक है ना। तो चले शुरू करें। चलो आज का ये रहा पहला सवाल, ठीक है ना। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। जितने टाइप के सवाल पूछे जा रहे हैं, लोगों ने कहा था, मैंने सबका भ्रम तोड़ दिया है कि जितने पैटर्न में आपको समझाया है उतने पैटर्न में एग्जाम में क्वेश्चन आया है। जल्दी से आंसर बताओ क्या होगा। आप जल्दी से सोचो आंसर क्या होगा। स्लाइड चेंजर दे दीजिए, बोर्ड का रिमोट दे दीजिए।
अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना। जैसे मैंने आपसे कहा कि इसका आंसर क्या होगा, तो एग्जामिनर को स्पीड चाहिए। जैसे मैंने आपसे बोला कि इसका मिरर इमेज क्या है, तो मिरर इसकी यहां रखी हुई है। अगर मिरर यहां रखी हुई है तो पहले यह देखो कि किसको हमें देखना ही नहीं है। जैसे ये ब्लंडर गलत है क्योंकि ये भाग ऊपर नहीं जा सकता, ये ऊपर नहीं जा सकता, इंपॉसिबल है। दूसरी बात, इसमें यह डायग्राम ही गलत बना है क्योंकि सर्कल वाले सारे सीन है, सर्कल है यहां, इसके अंदर स्क्वायर बना है, मतलब ये कभी नहीं हो सकता है। बोलो हाँ या ना। आगे देखते हैं। अब अगर हम देखते हैं इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं, इन दोनों में कंपेयर, इसका सूरज देखते हैं, इसका सूरज जो है सिर्फ एक गोला है, इसके सूरज में एक गोला एक्स्ट्रा है, इसका मतलब ये नहीं होगा। तो बताओ सभी लोग बताओ चौथे के साथ जाओगे या अभी भी किसी को कंफ्यूजन है? मैंने क्यों गलत किया पहला दूसरा तीसरा, आप सहमत हो मेरी बात से? मैं आज बार बार कह रहा हूं कि बहुत होशो हवास में आज मेरा सेशन लेना, मैं आज आपको एक एक क्वेश्चन समझाने वाला हूं। 2005 का कैलेंडर किस वर्ष के समान होगा? मैंने सबको बताया है कि कभी भी लीप ईयर का जो कैलेंडर होता है वो हमेशा 28 साल बाद सेम होता है, लेकिन जो लीप ईयर प्लस वन होता है, ये लीप ईयर प्लस वन हमेशा छह साल बाद होता है। यानी अगर 2004 है तो 2005 को लीप ईयर प्लस वन कहते हैं, 2016 है तो 2017 को लीप ईयर प्लस वन कहते हैं, 2020 है तो याद रखना 2021 को लीप ईयर प्लस वन कहते हैं। उसमें हमेशा छह साल जोड़ देना होता है। अगर इसमें छह साल जोड़ देंगे तो 2011 हो जाएगा। क्या इस स्पीड के साथ आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे? 2011। लेकिन एक सिंगल बच्चे का गलत नहीं होना चाहिए, यानी लीप ईयर प्लस वन हमेशा छह साल बाद, लीप ईयर प्लस टू ग्यारह साल बाद, लीप ईयर प्लस थ्री वो भी ग्यारह साल बाद, और चौथा साल फिर लीप ईयर तो अट्ठाईस साल बाद। बोलो बोलो तैयार हो या नहीं? हाँ या ना? एक एक क्वेश्चन रटवा के चलूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। आगे चलते हैं, जल्दी से बताओ सात सौ उनतीस को तेईस कैसे लिखेगा? मैं आपसे बार बार कहता हूं कि आज मैंने आप लोगों को तीन सेट लगाए हैं, तीन सेट यानी बीस बीस के तीन सेट लगाए हैं। आज अगर आप एक घंटे में ये सेट खत्म कर देते हो तो ऐसा ही तुम्हारे एग्जाम तक स्पीड पे हम लोग चर्चा कर लेंगे। जल्दी से सोचो इसका आंसर क्या होगा। अब जानते हो क्या है, जैसे ये कैलकुलेशन हम तुमको बताते हैं, ज्यादा टाइम नहीं। सात सौ उनतीस लिखा है, उसने सात का दो में गुणा कर दिया प्लस नौ कर दिया, तो सात दूनी चौदह हो गया प्लस नौ हो गया, यानी ये ट्वेंटी थ्री हो गया। आशा करते हैं सहमत हो गया आप मेरी बात से। दो सौ सोलह यानी दो एक कम दो और छह दो आठ हो गया। बोलो सहमत हो मेरी बात से? आ रहा है समझ में तो हाँ या ना बताओ। इनका दोनों आपस में गुणा कर दो, नौ जोड़ दो। उसी तरीके से दो का एक में गुणा किया और छह जोड़ दिया। आशा करते हैं समझ में आ गया होगा। तो कम से कम आज आप लोग अगर स्पीड से सोल्यूशन कर सकते हो तो ठीक है, वरना टाइप ऑफ क्वेश्चन का सोल्यूशन देख लो कि कितनी जल्दी देख सकते हो। ऑस्ट्रिक, स्नैक एंड फ्रॉग, शुतुरमुर्ग, सांप और मेढक, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? शुतुरमुर्ग, सांप और मेढक, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? जल्दी से बताओ। शुतुरमुर्ग, सांप और मेढक, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा?
अब ये याद रखो, सांप है केवल ऊपर रह सकता है, शुतुरमुर्ग पानी में नहीं जा सकता, सांप पानी में नहीं जा सकता। बोले नहीं सर, मेढक और सांप ये दोनों पानी वाले होते हैं, लेकिन शुतुरमुर्ग, कोई भी ऐसा शुतुरमुर्ग नहीं है जो पानी वाला होता है। हमका इतना सोचोगे ब्रेन हेमरेज हो जाएगा। तीनों अलग अलग जानवर हैं, ये बात याद रखना। बहुत ज्यादा सोचोगे ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, दिमाग की नसें फट जाएंगी, है ना, कि शुतुरमुर्ग और कोई पानी में नहीं जाता, ये सब नहीं, दोनों तीनों अलग अलग जानवर हैं, यानी ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका जवाब बताओ। याद रखना, आज मैंने बोला है कि अगर आज तुम लोगों ने 60 सवाल कर दिया, 60 सवाल कर दिया तो कसम से दिल खुश हो जाएगा। लेकिन सारे लोग आंसर करो, आज सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है, सारे लोग आंसर करना कि आंसर क्या होना चाहिए। देखो 11-15 सेकंड से ज्यादा समय देना बेकार है। क्यों? क्योंकि ये ये इस पी को देखो एक के बाद है, फिर सॉरी इस क्यू को देखो एक पी के बाद है, दो पी के बाद क्यू है, तीन पी के बाद क्यू है, चार पी के बाद क्यू है, फिर पांच पी के बाद क्यू है। तो अगला कहां जाएगा? सबसे अंत में चला जाएगा, यानी तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। तीसरा बिल्कुल सही हो, जा, हो जाएगा। बोलो बोलो, तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। यार गलत हो रहा है तो एक्सेप्ट करो कि हाँ सर मेरा गलत हो रहा है, लेकिन सही आंसर आ रहा है तो प्लीज मैं आपसे बोलता हूं सिर्फ स्पीड पे फोकस कर लो। पांच मिनट में तुम लोगों ने पांच सवाल कर दिए हैं, पांच मिनट में पांच सवाल कर दिए और कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जो एक ही तरीके का हो। अब बताओ इस तरीके का क्वेश्चन अगर आ गया है, ये स्ट्राइक कर गया तो तुरंत समझ में आ जाएगा, नहीं किया तो फिर परेशान हो जाओगे। जल्दी से सोचो। और इस बार बच्चा, इस बार सौगंध खा के क्रांति लिखनी है यार। इस बार कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, सबको बता देना है कि जहां हाथ डाला वो नौकरी निकाल डाला। अभी अगर मैं पूछूं कि इसका आंसर क्या है, याद रखना एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये सवाल आएगा। पूछो कैसे? देखो यहां पे उसने क्या किया, ये ए है यानी one plus two plus four plus three, चार तीन सात दो नौ एक दस, यानी इन सबको अगर जोड़ोगे, इन सबको अगर जोड़ोगे तो आंसर दस आएगा। ये देखो पांच चार नौ एक दस, इनको भी जोड़ोगे दस आएगा। ये देखो छह चार दस, ये छह है ये चार है, इनको अगर जोड़ोगे तो भी दस आएगा। उसी तरीके से अगर दस है तो यहाँ पे सीधे आपको जे लिखना होगा, जे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। किसी को लग रहा है मैं बहुत जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूं, किसी को लग रहा है इस स्पीड की जरूरत है तो एक बार यस सर बोलो। और अगर किसी को लग रहा है मैं जल्दी पढ़ा रहा हूं, मैं सोल्यूशन पूरा दूंगा, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि आज आप 60 सवाल करें और थोड़ा स्पीड में, थोड़ा स्पीड में रहे तो मजा आ जाएगा। जल्दी से सोचो, आपको खुली चुनौती है, ये करके दिखाओ, देखें किसमें कितना है दम, ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, लगा लो दिमाग जितना लगा सकते हो। और मैं आपको पूरा 21 सेकंड दूंगा, पूरा 21 सेकंड दूंगा, लगा लो दिमाग। तुम लोग जितना स्पीड से सॉल्व कर लोगे, मैं आज आपको ऐसे ऐसे सवाल दिखाऊंगा, आप कहोगे कि सर अब मुझे इस तरीके के क्वेश्चन हो जाते हैं। जरा सोचो, मैं आपको फिर टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, जरा एग्जाम में समझना। ये क्या है, तीन है, ये क्या है, चार है, यानी तीन प्लस चार कर दिए तो चार तीन सात हो गया। बोले नहीं सर जल्दबाजी में मिस्टेक हो जाएगा। हमने कहा क्या, तो बोले कि सर यहां पे तीन गुणे चार करेंगे तो चार तीन बारह हो जाएगा। उसी तरीके से पांच प्लस सात करेंगे तो सात पांच बारह होगा, दोनों सेम आएगा। जैसे पांच का तीन में गुणा करेंगे पांच तीन पंद्रह आएगा, लेकिन आठ का सात में जोड़ेंगे तो आठ सात पंद्रह हो जाएगा। उसी तरीके से छह का चार में गुणा करेंगे तो छह चौको चौबीस हो जाएगा। अब वो बोल रहा है कि आठ में ऐसा क्या जोड़ें कि चौबीस आ जाए, तो आठ में सोलह जोड़ेंगे, आठ छह चौदह और यहां पे चौबीस आ जाएगा।
आशा करते हैं कि ये कैलकुलेशन आपको समझ में आ रहा होगा और ये आप कभी जिंदगी में अकेले बैठ के नहीं पढ़ सकते, ये बात याद रखिएगा। तो कम से कम अगर आप में दम है, आपको लगता है कि सर हम इसी स्पीड से आज कम से कम 60 सवाल करा दीजिए, कल 60 सवाल करा दें, तो तुम्हारे एग्जाम तक हम तुमको राजा बना देंगे, गारंटी है। लेकिन हर सवाल सुन के जाना मेरी जिम्मेदारी। राम, कृष्ण, हनुमान और अहिरावण, which one will be the different from other? Ram, Krishna, Hanuman और अहिरावण, इसमें से कौन सा अलग है? आशा करते हैं 15 सेकंड में अब तो जवाब आ जाना चाहिए। नहीं आ रहा है तो 2 दिन बाद पेपर है, बाकी आप सभी समझदार हैं कि आपको करना क्या है। अगर राम है, कृष्ण है, हनुमान है, अहिरावण है, तो मैं आपको यह बता दूं कि ये याद रखना कि राम है, कृष्ण है, हनुमान है, अहिरावण है, इसमें केवल अहिरावण ही राक्षस है। कई लोग सोचे कि ये तीनों शादीशुदा लोग हैं लेकिन हनुमान जी अनमैरिड हैं, ऐसा नहीं है। जो अहिरावण है वो राक्षस है, बाकी तीनों देवता हैं। बोलो सहमत हो? आगे चलते हैं। अगर ये सवाल आ गया बताओ क्या करोगे? ये आसान है कि चरम पर आसान है? और इस क्वेश्चन को मैंने आपसे क्या सिखाया आपको? रघुपति राघव राजा राम, जितना पैसा उतना काम। एक्स्ट्रा एफर्ट डालोगे समस्या हो जाएगी। जैसे आपको एक पैटर्न समझ में आ गया तो सिर्फ आपको आंसर टिक करना है विद इन अ सेकंड। कैसे? अगर मैंने बोला कि ये कैसे आए, बोले 4 में प्लस दो हुआ है, 7 में प्लस दो हुआ है और 6 में प्लस दो हुआ है, यानी plus two plus two plus two हो रहा है। बोले हाँ सर, तो 6 में प्लस दो जोड़ोगे तो 8 आएगा, यानी ये चला गया, ये चला गया, ये चला गया, आंसर 843 हो जाएगा। मैं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं? क्या इस क्वेश्चन को एग्जाम में भी इतनी स्पीड से करना है? यानी अगर तुम्हारे परीक्षा में reasoning और हिंदी करने की बात आई तो इतनी तेज करना ताकि जीएस सोचने का टाइम मिल जाए और मैथ्स का डिटेल सॉल्यूशन करने का टाइम मिल जाए। यानी इसको जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी समेट के खत्म कर देना। हम इसमें इसलिए तैयार कर रहे हैं क्योंकि जीएस मैथ को हम कितनी जल्दी करने की कोशिश करें। अगर हमारे पास reasoning और हिंदी का बचा समय तुम जीएस और मैथ्स में लगा देना। बोलो सहमत हो? अभी जल्दी से सोचो इसका आंसर क्या होगा। कौन सा नहीं बनाया जा सकता है? अगर उसने बोला है कौन सा नहीं बनाया जा सकता है, तो नहीं बनाया जा सकता है, वहां हैश और जीरो एक साथ नहीं होना चाहिए। हैश और जीरो एक साथ नहीं होना चाहिए, हैश और जीरो एक साथ है भी नहीं। फाइव और स्टार एक साथ नहीं होना चाहिए। जहां कहीं भी फाइव और स्टार एक साथ है, देखो जहां फाइव होगा वहां स्टार नहीं होगा, जहां फाइव है वहां स्टार नहीं है, जहां स्टार है वहां फाइव नहीं है, जहां फाइव है वहां स्टार नहीं, लेकिन जहां फाइव और स्टार एक साथ हो गए मतलब ये कभी जिंदगी में नहीं बनाया जा सकता। बोलो हां या ना? अगर किसी को लगे अरे महाराज आपने बहुत जल्दी जल्दी पढ़ा दिया, अरे सर बहुत जल्दी कर दिया, तो कतई मेरी क्लास मत करना, छोड़ देना। लेकिन अगर तुमको लगे कि सर इस तरीके की जिंदा सीरीज अगर आपने करा दी, मैं बार बार कह रहा हूं कि बेटा reasoning और हिंदी को जल्द से जल्द खत्म करना है, ठीक है ना। अभी ये तुम्हारे पास ये समय है, तुम सोचो कि सात, चार, सात, ग्यारह, अठारह, उनतीस, तो आगे क्या आएगा। और ये हंड्रेड परसेंट ऐसी सीरीज आने की संभावना है, हंड्रेड परसेंट आएगी, ये बात याद रखना। मैं ये बात सभी से कह रहा हूं, बहुत ध्यान से आंसर करना।
मेरी बात सुनोगे? देखो ऐसा भी होता है, इधर आओ मैं बताता हूं। ये देखो, अगर मैंने आपसे बोला कि आंसर क्या होगा, देखो एग्जामिनर की सोच देखो बेटवा, ध्यान से सुनना। उसने चार और सात को आपस में जोड़ा, इन दोनों को आपस में जोड़ा, ग्यारह आ गया। फिर उसने क्या किया, सात और ग्यारह को आपस में जोड़ा तो अट्ठारह आ गया, ठीक है ना। फिर उसने क्या किया, ग्यारह और अट्ठारह को आपस में जोड़ा तो उनतीस आ गया। फिर अट्ठारह और उनतीस को जोड़ेगा, यूनिट डिजिट सात आएगा, यानी forty seven will be the right answer. किसी को तकलीफ हो तो प्लीज यार मुझे जरूर बताना, लेकिन यार तुमसे बहुत उम्मीद है मेरे दोस्त। मैं चाहता हूं कि सेंटर से निकलो तो ये कह सको कि हम अतुल अवस्थी के विद्यार्थी हैं। जितने तरीके की reasoning सीरीज वो सोच सकता है, हर तरीके की सीरीज रगड़ के चले आना, ये याद रखना। इसमें अट्ठावन चौंतीस में क्या घटा दे कि पूर्ण वर्ग बन जाए। बेटा जी इस बार का ट्रेंडिंग सवाल है, ये याद रखना। इस बार अगर ऐसा सवाल दिखता है तो याद रखना तुम्हें पहला मास्टर अतुल अवस्थी याद आएगा। दो पांच हजार आठ सौ चौंतीस में वह कौन सी संख्या घटा दूं कि ये पूर्ण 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 घन बन जाएगा, यानी क्यूब बन जाएगा। सोचो सोचो सोचो, फटाक से सोचो। याद रखना है, reasoning और हिंदी सबसे तेज खत्म करना एग्जामिनेशन में, है ना। सटासट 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 आंसर आ जाना चाहिए। तो पांच हजार आठ सौ चौंतीस, पांच हजार आठ सौ चौंतीस में क्या घटा दे कि पूर्ण घन बन जाएगा। याद रखना पांच हजार आठ सौ चौंतीस में दो घटा दोगे, याद रखना पांच हजार आठ सौ चौंतीस में क्या घटा दोगे, दो घटा दोगे तो ये अट्ठारह का क्यूब बन जाएगा, ठीक है ना। पांच हजार आठ सौ बत्तीस होगा तो ये अट्ठारह का क्यूब हो जाएगा। पांच हजार आठ सौ बत्तीस अट्ठारह का क्यूब होता है। और बेटा जी ये उन्हीं को नहीं आता जिनको एक से लेकर तीस तक का क्यूब याद नहीं है। मैंने पहले भी बोला था कि एक से पचास तक का स्क्वायर याद कर लो, कोई ट्रिक से मत निकालो कि सर मुझे हंड्रेड तक स्क्वायर निकालने की ट्रिक आती है, ऐसा कोई ट्रिक नहीं निकालो, सिर्फ तुमको सॉल्व करना है, ये बात याद रखना। आज स्पीड सही है, स्पीड सही है तो एक बार यस सर बोलो ना कि स्पीड सही है। आज बेटा जी मैं तुमको तीन सेट कराऊंगा, गारंटी है तीन सेट कराऊंगा। अभी तो मेरी स्पीड बहुत स्लो है, अभी देखना कि जो जब थोड़ा सा तुम मच जाओगे ना थोड़ी देर में, फिर स्पीड देखना। टफ का कोड क्या है जल्दी से बताओ। अब अगर अब जैसे मैंने बोला स्पीड क्या ही है यार, कि उसने बोला टफ का कोड क्या होगा, ए खुदा मुझे ऐसी खुदाई न दे कि टफ के सिवा कुछ दिखाई न दे। इन दोनों में टफ कॉमन है, इन दोनों में सात कॉमन है। मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको कोई स्पीड जैसा कुछ लग रहा होगा, मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें कुछ स्पीड जैसा लग रहा होगा। सात बिल्कुल सही जवाब है। ये मत कहना कि सर ये स्पीड है, ये स्पीड नहीं है, ये क्वेश्चन करने की टेक्निक है, तुम बड़े आराम से कर लोगे। मैंने बोला ये सवाल क्या है, ग्यारह सेकंड में स्ट्राइक कर जाना चाहिए। अब सोचो मिसिंग नंबर की इंपॉर्टेंस वो समझते हैं कि sir please missing number, please missing number, सुनो मिसिंग नंबर। यहां पे ये खेल हो रहा है लाल मेरे, यहां पे बीस है, यहां पे पंद्रह है, यहां पच्चीस है, यहां जो बड़ी बड़ी संख्या है उसको गोला करो। ये बड़ी बड़ी संख्या छोटी संख्याओं का समूह है, ये बड़ी बड़ी संख्या छोटी संख्याओं का समूह है। कैसे? छह पांच ग्यारह नौ बीस, यानी इनको आपस में जोड़ दो, यानी इनको आपस में जोड़ दो, छह पांच ग्यारह नौ बीस, आठ चार बारह तीन पंद्रह, नौ सात सोलह नौ पच्चीस, आठ सात पंद्रह, पंद्रह में क्या जोड़े कि बाईस आ जाए, तो पंद्रह में पंद्रह में पंद्रह में क्या जोड़े कि बाईस आ जाए, तो सॉरी सॉरी आठ सात पंद्रह, सात पांच बारह, सात जोड़ देंगे, पंद्रह सात बाईस, बोलो पंद्रह सात बाईस, हाँ या ना? अब किसको लग रहा है कि मैं स्पीड में पढ़ा रहा हूं? क्या ये मेरी स्पीड बहुत तेज है? आपको क्वेश्चन का मतलब सेंस, सेंस समझ में आ रहा है कि नहीं? ये छोटी छोटी संख्याओं को जोड़ेंगे बड़ी संख्या आ जाएगा, ये छोटी छोटी संख्या जोड़ेंगे बड़ी संख्या आ जाएगा, ये छोटी छोटी संख्या जोड़ेंगे बड़ी संख्या आ जाएगा। किसी को स्पीड लग रहा हो कतई मेरी क्लास मत करना, मेरी बात समझना, सहमत हो मेरी बात से? चौदहवां सवाल हो गया और यहां पे आगे देखते हैं। जिराफ है, घोड़ा है, ऊंट है, बैल है। जिराफ, घोड़ा, ऊंट, बैल, जल्दी से बताओ कौन सा अलग है? जिराफ, घोड़ा, ऊंट, बैल, कौन सा अलग है? और एग्जाम में मैं बार बार आपसे कहता हूं कि ओपन चैलेंज देता हूं कि वही चीज एग्जाम में आएगा जो ये मास्टर तुमको लिख के दे रहा है। जिराफ, घोड़ा, ऊंट, बैल, which one will be the different from other? सुनना मेरी बात, ऑड वन ऑड आउट को हल्के में मत लेना बेटा, वरना एक नंबर से बाहर होना बहुत खलता है लोगों को। अब जरा देखो, अगर मैंने आपको इसमें बोला तो बैल अलग हो जाना चाहिए, बैल अलग हो जाना चाहिए, खेती किसानी में काम आता है। आगे चलते हैं, इसमें बताओ कौन सा मोड़कर बनाया जा सकता है। अब अगर किसी को लग रहा हो कि सर बहुत तेज है तो मुझे बताना, मैं पूरा एक्सप्लेन करके चल रहा हूं। बस मैं ये सोच रहा हूं कि आज आप अगर तीन सेट कर देते हैं तो आप मेरे दिल के राजा हैं। आज अगर आप तीन सेट मेरे साथ एकदम ताबड़तोड़ तरीके से कर देते हैं। अगर मैंने आपसे बोला कि इसका आंसर क्या होगा, आज इंपॉर्टेंट है ये याद रखना कि बीस में से तुमने कितने सही जवाब दिए, फिर इस सेट में अगर कुछ गड़बड़ी हो गई तो अगले सेट में गड़बड़ मत करना। यानी अगर मैं पूछूं छह का अपोजिट क्या होगा, वो दो होगा। तो कौन सा मोड़कर बनाया जा सकता है? तो जहां पर भी छह और दो एक साथ होगा वो नहीं बनाया जा सकता, जहां पर पांच और तीन एक साथ होगा वो नहीं बनाया जा सकता, जहां एक और चार एक साथ होगा वो नहीं बनाया जा सकता। यानी B will be the right answer, B बिल्कुल सही है। बोलो सहमत हो मेरी बात से? अगर आप सपोज करो कि इसमें नहीं कर पाते हो या कोई कुछ रह जाता है तो मैं आपको फिर से अगला से टेस्ट टू दिखाऊंगा। टेस्ट टू में आपके कितने मार्क्स हैं। अगर तीनों टेस्ट में बीस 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 हैं तो सोचना कि तुम्हारी तैयारी किस लेवल पे चल रही है। अगर मैंने बोला यहां पे आंसर क्या होगा, तो देखो एग्जामिनर की सोच, उसने किया कि तीन में छह जोड़ दिया तो छह तीन नौ हो गया, नौ में पांच का गुणा कर दिया, नौ पना पैंतालीस हो गया, दो में दो को जोड़ दिया, दो में दो को जोड़ दिया चार हो गया, चार में पांच का गुणा कर दिया तो बीस हो गया, नौ में आठ जोड़ दिया, नौ आठ सत्रह हो गया, सत्रह का पांच में गुणा कर दिया, सत्रह पचे पचासी हो गया। किसी को ऐसा लग रहा है कि सर आप बहुत जल्दी पढ़ा रहे हैं, किसी को जल्दी लग रहा है तो एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। मैं सॉल्यूशन सबका समझा रहा हूं। मैं, मेरी मनसा है कि मैं टाइप ऑफ और नंबर ऑफ क्वेश्चन इतने ज्यादा करा दूं दो दिन में कि तुम सारे क्वेश्चन कम से कम एक घंटे की क्लास को छह घंटे के बराबर समझो। बोलो सहमत हो मेरी बात से? ये ये क्लियर हो गया? आगे चलें, चलो eighty five will be the right answer. ये नाइंटी परसेंट को ओपन चैलेंज है, तुम क्वेश्चन करके दिखाओ। मैंने आपको बोला था कि अंत में क्वेश्चन हमेशा मैंने कुछ ऐसा रखता हूं कि जिनको लग रहा है पेपर बहुत आसान है उनको भी समझ में आए कि पेपर कैसा है। जल्दी से आंसर बताओ।
90% को कह रहा हूं ये करके दिखाओ क्या होगा। और एग्जाम में ये याद रखना कि 100% एग्जाम में ये सवाल आएगा, that's mean आएगा। जल्दी से सोचो, जल्दी से कैलकुलेशन सोच के बताओ। और परीक्षा में आ गया ना, ये एसएससी जीडी बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। बहुत से लोग यूपी पुलिस में सेलेक्ट होंगे, तुम्हारे पास बहुत, मतलब दोनों वैकेंसी का होना तुम्हारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसको बिल्कुल मिस मत करना मेरे भाई। पता है उसने यहां पे क्या किया है? अब यहां पे उसने क्या किया है, इसका चार में गुणा किया है तो ये देखो चार तीन बारह है। इसका चार में गुणा किया है तो ये देखो छह चौको चौबीस है। इसका चार में गुणा किया है पांच चौक बीस है। इसका चार में गुणा करेगा यहां बत्तीस आएगा। पहले बताओ सबको समझ में आ रहा है कि नहीं? मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बोलो ना, सबको समझ में आ रहा है कि नहीं? मैं बहुत तेज तो नहीं पढ़ा रहा हूं, आज मैंने स्पीड अच्छी रखी है ताकि आप लोगों को सोल्यूशन बड़े प्यार से समझाऊं, लेकिन आज कम से कम आप ये कह सको। सोचो आपने पहला पेपर आप करने के कगार पे दो क्वेश्चन और बचा है, यानी बीस सवाल हो गए। फिर अगला बीस सवाल मैं लेकर आऊंगा, यानी आज तीन तीन यानी साठ सवाल हम लोगों को करने हैं। बताओ कौन सा मोड़कर बनाया जा सकता है, कौन सा मोड़कर बनाया जा सकता है? फटाक से बताओ कौन सा मोड़कर बनेगा। तुम मुझे एक बार दिल से बात बताओ कि जहां दो और तीन होगा साथ में वो बनेगा कभी? दो और तीन कहीं पे भी साथ में होगा तो वो बनेगा कभी? बोले नहीं सर। तो यानी ये सी ऑप्शन चला गया, ये वाला ऑप्शन चला गया। फिर बताओ जहां छह और पांच होगा ये कभी बनेगा? छह और पांच, छह और पांच अगर है तो ये कभी बनाया जा सकता है? नहीं। तो यानी ये भी ऑप्शन चला गया और ये भी ऑप्शन चला गया। तो only A will be the right answer. बोलो only A will be the right answer. मेरी स्पीड तेज तो नहीं है? Only A will be the right answer, हाँ या ना? केवल ए सही। और याद रखना, एक्सक्यूज मी, ये नहीं कि सर मेरा बी सही होगा। किसी की औकात हो, अगर किसी की भी औकात हो तो मुझे बता देना कि सर आ, ये तो मेरे हिसाब से गलत। आंसर वही आएगा जिस पे हाथ रखोगे। क्यों? क्योंकि हम आंसर ये नहीं बता रहे हैं कि बी सही है, हम ये कह रहे हैं ए सी डी गलत है, हम ये कह रहे हैं ए सी डी गलत है, तो तुम वही आंसर दोगे जो हम बोलेंगे। इसका आंसर बताओ। सोचो आज तुम लोगों ने मात्र 18 मिनट में 20 सवाल किए हैं, 18 मिनट में 20 सवाल किए हैं। ये कहीं ना कहीं मेरी नहीं, ये तुम्हारी उपलब्धि है दोस्तों कि अब तुम लोगों की स्पीड इतनी अच्छी हो गई। सोचो 2400 लोग जवाब दे रहे हैं, ए का जेड हो गया, ई का वी हो गया, तो बी का क्या होगा, वाई होगा, एफ का क्या होगा, यू होगा। तो why you यहां में B will be the right answer, B बिल्कुल सही है। और यहीं पे ये याद रखना, पहला सेट समाप्त। अब बताओ पहला, आज बात स्पीड की होगी, पहला सेट समाप्त, दूसरा सेट शुरू करो, इसमें अपने मार्क्स बताओ। 20 में से, 20 में से अगर तुम मान लो भूल गए हो तो अप्रोक्सीमेट कितने क्वेश्चन सही किए, और फिर से पेटी मजबूत करो, दूसरा सेट लेकर आ रहा हूं। पहला सेट समाप्त, अब मैं दूसरा सेट शुरू करने जा रहा हूं, ठीक है ना। अपने अपने मार्क्स बता दो कि 20 में से किसके कितने मार्क्स आए, ठीक है ना। अब मैं अगला सेट शुरू करने जा रहा हूं, यानी मात्र 18 मिनट में आपने 20 सवाल कर दिए, ठीक है ना। अगले 18 मिनट में और 20 सवाल करेंगे, उसके 18 मिनट में 20 सवाल और करेंगे। बोलो तैयार हो? जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ, बोलो तैयार हो, बोलो तैयार हो। स्पीड से अकेले बैठ के reasoning थोड़ी ना पढ़ोगे, इसके बाद तुम मैथ्स पे फोकस करना, क्योंकि मैथ्स बहुत ज्यादा जरूरी है। इसको तो हम रगड़ा के छोड़वा, छुड़वा देंगे, परेशान नहीं होना। चलो सेट टू, सेट टू शुरू करें। सेट टू, बोलो टेस्ट टू शुरू करें। पहला सवाल मैं दिखाने जा रहा हूं, जल्दी से शुरू हो जाओ, बताओ इसका आंसर क्या होगा। यदि रबड़ को बॉक्स, बॉक्स को पेंसिल इसे कहा जाए तो जल्दी से बताओ आप इसे कैसे करोगे। मैंने इसकी बहुत ही लाजवाब ट्रिक आपको सिखाई है, बहुत ही लाजवाब ट्रिक सिखाई है, ये गलत होने का चांस ही पैदा नहीं होता। पूछो कैसे। उसने कहा एक बच्चा किससे मिटाएगा। अच्छा तुम बचपन में कुछ गलत हो जाता था तो किससे मिटाते थे? बोले सर रबर से मिटाते थे। और बताओ यहां पर रबर को क्या कहा गया है? बॉक्स कहा गया है। बॉक्स तुम्हारा आंसर हो गया। मुझे बताओ, मैंने आपको सबको सिखाया है कि बेटा कल के पेपर में, परसों के पेपर में अगर कॉल्ड आ जाए तो हमेशा आगे वाला लेना, जहां कॉल्ड होता है वो हमेशा आगे वाला एक्सेप्ट करता है, लेकिन कभी मीन लिखा हो तो वो याद रखना हमेशा पीछे वाला लेगा, याद रखना भूलना नहीं। आगे चलते, अब बताओ इसका आंसर क्या होगा, फटाक से सोचो इसका आंसर क्या होगा। बात सही लगेगी तो समर्थन करना। दूसरा सवाल है बेटा जी, स्पीड पे फोकस रखना। अब जैसे ये स-, अब ये जो टाइमर है, क्वेश्चन देखते ही ना मन में ये हो जाए अच्छा हाँ सर हो जाएगा। यहां दिख रहा हर एक नंबर, बेटा जी याद रखना, कुछ कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर रखना। यहां दिख रहा हर नंबर तुमको इसके अंदर दिख रहा है, तो इसमें देखो नौ जस्ट बगल में है, तो यहां सात एकदम बगल में होना चाहिए। यहां पे भी सात नहीं, यहां पे भी नहीं, यहां पे भी नहीं, पहला सही है। क्या स्पीड यही होनी चाहिए? यस और नो, कमेंट बॉक्स में बताओ स्पीड यही होनी चाहिए। अगर यहां दिख रहा हर नंबर यहां पर है तो स्वाभाविक सी बात, अगर नौ बगल में है तो बगल में सात होगा, यानी पहला बिल्कुल सही है। चलो आगे चलते हैं। अब बताओ माला कला से किस प्रकार संबंधित है? माला की ओर इशारा करते हुए कला कहती है कि मेरे भाई की इकलौती बहन की बेटी है। अगर इस चीज में पेन उठाए, मैंने तुमको इतनी टेक्निकलिटी सिखाई, अगर तुम मेरे पुराने विद्यार्थी हो तो तुम कभी मेरी बेइज्जती नहीं कराओगे। माला की ओर इशारा करते कला कहती है कि मेरे भाई की इकलौती बहन, तो मेरे भाई की इकलौती बहन वो खुद हुई ना। बेटा जी अब ऐसा नहीं करना कि सर मुझे नहीं आता, सर मुझे ब्लड रिलेशन आता ही नहीं। प्लीज बेटा आपसे निवेदन है, अपना सिक्स सेंस खोलो, हनुमान बनो यार, कुछ याद करो अपना पवन सुत वो बालपन। माला की ओर इशारा करते हुए कला कहती है, माला की ओर इशारा करते हुए कला कहती है कि मेरे भाई की इकलौती बहन यानी कला और उसकी इकलौती बेटी है, तो स्वाभाविक सी बात है माला कला से किस प्रकार संबंधित है? माला कला की क्या है? याद रखना वो उसकी बेटी है। अभी भी तुमको नहीं समझ में आया, मैंने कहा माला की ओर इशारा करते हुए कला कहती है, माला की ओर इशारा करते हुए कला कह रही है, कला कह रही है, कला कह रही है कि मेरे भाई यानी कला के भाई, कला मेरे भाई यानी कला कह रही है, कला के भाई की इकलौती बहन, इकलौती बहन यानी वो कला ही तो हुई। अगर मैं अपनी बहन के लिए कहूं कि मेरी बहन का इकलौता भाई यानी अतुल सर, मैं कहूं मेरे बहन का इकलौता भाई यानी अतुल सर, और वो कला की बेटी है, तो स्वाभाविक सी बात माला, माला कला की बेटी है कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? It's a doesn't matter कि मुझे साठ सवाल कराने हैं, एक भी सवाल बाउंस हुआ तो भगवती कसम कल से मारकर नहीं पकड़ूंगा मैं।
स्पीड का मतलब यह नहीं कि तुम अपना सर्वनाश कर लो। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? हाँ या ना? मेरे भाई की इकलौती बहन यानी कला, और कला की बेटी है वो, याद रखना वो उसकी डॉटर है। एक भी, मैं बार बार कह रहा हूं, स्पीड का मतलब यह नहीं कि तुम अपना करियर चौपट कर लो। अगर मेरी बात सही लगे तो अपने जहन में उतारना मेरी बात। जैसे बताओ इसमें क्या हुआ, अब ये आसान है, अगर मैं इसमें 15 सेकंड चला रहा हूं तो तुम कहोगे देखो 9 में 8 जोड़ा 17 आया, 17 क्यू की प्लेस वैल्यू होती है, ये 17 क्यू की प्लेस वैल्यू होती है, 5 और 4 जोड़ेंगे 9, ये आई की प्लेस वैल्यू होती है, तो 7 6 13, यानी यहां पे एम आना चाहिए और C will be the right answer. क्या मैं तेज पढ़ा रहा हूं? क्या मैं तेज पढ़ा रहा हूं? प्लीज मुझे रोको अगर मैं तेज पढ़ा रहा हूं। क्या मैं तेज पढ़ा रहा हूं? आ रहा है ना समझ में? इन दोनों को जोड़े, ये नंबर, ये वाला अल्फाबेट आया, इन दोनों को जोड़ेंगे ये अल्फाबेट, इन दोनों को जोड़ेंगे ये अल्फाबेट। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आज तुम्हारी स्पीड के साथ, अब देखो कंप्यूटर जी कह रहे हैं एल होगा, नहीं बेटा M will be the right answer. कम से कम सीना ठोक के कह सकें कि नहीं सर हमने जो कह दिया वो गलत है, बाय मिस्टेक है। एल बिल्कुल गलत जवाब है, एल बिल्कुल गलत जवाब है, M will be the right answer. इसमें कितना ट्रायंगल है जल्दी से फटाक से बताओ। अभी लापरवाही नहीं बेटा, अभी नहीं, मैं फिर बोल रहा हूं कि नुकसान बहुत बड़ा हो जाएगा अगर आज गलती कर बैठे तो। अभी तुम्हारे पास आज का समय, आज 18 तारीख है, कल 19 तारीख है और परसों तुम्हारा पेपर है 20 तारीख को। ये याद रखना, मैं आपको एक एक चीज बेटवा कोशिश करूंगा कि तुम लोग का दिल खुश होके जाए। पहले सोचो कि इसका अगर मैं पूछूं कितने कितने ट्रायंगल हैं इसमें, आराम से सोचो। अगर मैंने आपसे पूछा कि ट्रायंगल कितने, आपको ऐसा नहीं लगता कि सर 3 ट्रायंगल इसमें है, 3 ट्रायंगल इसमें है, ठीक है ना। और फिर अगर हम इसकी बात करें, इस बड़े वाले की, तो यहां पे भी 3 ट्रायंगल है, तो यानी 3 3 6 3 9, तो ये ऐसे हो गया। 9 के बाद ये वाला 10 हो गया, 10 के बाद अगर हम बात करें तो ये वाला 11 हो गया, 9 के बाद 10 के बाद ये वाला 11 हो गया, ठीक है ना। 11 के बाद ये वाला, ये वाला 12 हो गया। तो मेरे हिसाब से तो 12 ही होना चाहिए और 12 ही होगा। क्या कहते हो, 12 बिल्कुल सही है कि नहीं? बताओ, 12 बिल्कुल सही है कि नहीं, हाँ या ना? देखो फिर मिस्टेक कर रहे हो बेटा, ये बिल्कुल गलत बात है। मतलब जितने लोग देख रहे हो सब गलत जवाब दे रहे हो, क्या मिस्टेक हुआ मुझे ये बताओ यार। पहले मैंने आपसे कहा यहां 3 ट्रायंगल है, यहां 3 ट्रायंगल है, और ये जो बड़ा वाला, ये जो बड़ा वाला, ये जो ऐसे बट रहा है, इसमें भी 3 ट्रायंगल, 3 3 6 3 9, ये वाला हो गया 10, और ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला तो किसी में नहीं गिना गया ना, 11, और इसकी बात करूं तो ये वाला 12, तो उस हिसाब से 12 ट्रायंगल होने चाहिए। 12 में अलाइन हो कि नहीं, 12 ट्रायंगल में अलाइन हो कि नहीं? भले तुम्हारा आंसर गलत आया लेकिन समझाया तो 12 ट्रायंगल समझ में आया कि नहीं आया। और ये मत सोचना कि बड़ा वाला रह गया है, ये जो 3 गिने हो ना, ये वाला 3, ये आधा पूरा, ये आधा पूरा, ये और पूरा बड़ा वाला, ठीक है ना। और अगर लग रहा है कि ये रह गया तो ये, ये जो 3 लिखे हो ना, ये जो 3 लिखे हो, ये, ये और ये बड़ा वाला। और अगर सोच रहे हो ये रह गया तो 1 और 2 और ये बड़ा वाला 3। तो कहीं से भी अगर ना समझ में आए तो आप हमारा खून पीने के लिए स्वतंत्र हैं। जल्दी से सोचो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ। जितने टाइप के सवाल होंगे सारे टाइप के सवाल हमको करने हैं एनी how. एक बीस सवाल का सेट कर चुके हो, ये दूसरा सेट कर रहे हो। अगर मैंने बोला कि सेवन में वन ऐड कर दिया तो सात एक आठ हो गया, चार में अगर तीन जोड़ दिया तो चार तीन सात हो गया, आठ का सात में गुणा कर दिया आठ सते छप्पन हो गया। अगर मैं एक में तीन जोड़ दिया तो ये चार हो गया, दो में दो जोड़ दिया तो चार हो गया, चार में चार का गुणा कर दिया तो चार चौक सोलह हो गया। बोलो सहमत हो मेरी बात से? चार चौक सोलह हो गया, सहमत हो मेरी बात से? आ रहा है समझ में कि नहीं? बोलो आ रहा है कि नहीं समझ में? इन दोनों नंबर को जोड़ो तीन एक चार, इन दोनों नंबर को जोड़ो दो दो चार, चार चार सोलह हो गया। समझ में आ रहा है कि नहीं? कम से कम हर तरीके का नंबर तुम्हारे दिमाग से घुस के डुबकी खा के निकलना चाहिए, ताकि सर हम हर तरीके का कैलकुलेशन देख चुके हैं। सहमत हो मेरी बात से? आगे चलते हैं। फिर उसने बोला कि ये सीरीज, बेटा जी इसको बता दो, पांच सौ रुपए नगद इनाम दूंगा काल्पनिक रूप से, पांच सौ रुपए नगद इनाम, अगर हिम्मत है तो तुम इसका आंसर बता दो। ये नगद इनाम है, कल परसों एग्जाम है, आज तुम्हारी बुद्धि, और ये मैं तीन बार बता चुका हूं, ठीक है ना? जल्दी से बताओ, यह काल्पनिक पुरस्कार है, जल्दी से बताओ, चलो जल्दी से आराम से सोच लो। तुमको लगता है कि नहीं तुम चीर के रख दोगे तो मुझे बता दो कि आंसर क्या होगा। और ये देखो दो के बाद तीन है, तीन के बाद चार है, चार के बाद पांच है, तो अगला छह सौ तिहत्तर होना चाहिए। क्या इतनी स्पीड है तुम्हारे पास? क्या बताओ इतनी स्पीड है तुम्हारे पास? Well done. और अगर इतनी स्पीड है, क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि सर मुझे ये नहीं देखना है, मुझे ये नहीं देखना है, मुझे ये नहीं देखना है और मुझे ये नहीं देखना है, तो अगला क्या होगा? दो के बाद तीन होगा, तीन के बाद चार होगा, चार के बाद पांच, अगला क्या आना चाहिए? छह से शुरू होता है। बोलो हाँ या ना? ऐसा कहने वालों याद रखना, ऐसा रगड़ा जाएगा कि जुकाम हो जाएगा बेटा। तुम ही ऐसे सोचने वाले नहीं हो, ऐसा कभी जिंदगी में नहीं होगा। इतना दिमाग नहीं लगाया जाता जैसा तुम लगाते हो। reasoning है, लेकिन इतना भी अंधेर नहीं हो गया कि पूरा अंधेरा ही छा गया कि तुम कुछ भी अंड बंड जवाब दे दोगे। ये कोइंसिडेंट है कि यहां पे दो है, ये ये ऐसा एक ये कोइंसिडेंट है कि यहां पे दो है, यहां तीन, यहां चार, यहां पांच, या छह। ये कर रहा है, चार में दो जोड़ेगा तो छह आएगा, तीन में छह जोड़ेगा तो ये नौ आएगा, चार में तीन जोड़ेगा तो ये सात आएगा, पांच में तीन जोड़ेगा तो ये आठ आएगा। उसी तरीके से सात में अगर दो जोड़ेगा तो ये नौ आएगा। चाचा इस वजह से मुझे भी पता है कि तुम कितना दिमाग रखते हो। तुम्हारे हिसाब से सर ये दो था, ये तीन था, ये चार था, ये पांच था, ये छह था, और एग्जाम करके आओगे फिर बोलोगे भाई साहब reasoning is a loss of easy you know, और चालीस में से दो ही नंबर मिलेगा। मैं आपसे बार बार कह रहा हूं, you have to know about that what is actually going on my dear. जितने लोग डसे गए सॉरी बोलो, परसों तुम्हारा पेपर है, इसीलिए कह रहा हूं बेटा आज का दिन मेरे नाम कर दो, आज का <coughs> सिर्फ सुन लो, हर तरीके का सवाल समझाऊंगा, मेरी जिम्मेदारी। गलत लिखा हुआ है सात दो नौ, यानी चौथा सही हो जाएगा, इसीलिए मैंने आंसर टिक किया था ताकि तुम लोग इस तरीके का आंसर दोगे, हां दूसरा टिक हो जाएगा, जानबूझ के मैंने दूसरे पे टिक किया था। इसका आंसर बताओ कितने आयत हैं?
जल्दी से देखो कितने आयत हैं, फटाक से बताओ। हाँ कितने आयत हैं, होने दो गलत, मैं हूं ना, होने दो गलत। मैं आपसे पूछता हूं कितने आयत है। अब देखो एक तुमको एक बताता हूं, एक सरल तरीका, बिल्कुल सरल तरीका। सरल तरीका क्या है? बोले महाराज जब भी ऐसा सवाल आएगा कैसे करेंगे? ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये एक और दो है। अब इसको कैसे करेंगे? One plus two plus three कर दिए और देन मल्टीप्लाई करके वन प्लस टू कर दिए, यानी तीन दो पांच एक छह गुणे दो एक तीन, छह त्रिक अट्ठारह, ये हुआ छह त्रिक अट्ठारह, बिल्कुल सही जवाब हो गया। बोलो हाँ या ना? छह त्रिक अट्ठारह बिल्कुल सही जवाब हो गया। कितने लोगों को, कितने लोग सहमत हो? अब यार बताओ, चौदह दे रहे हो, सत्रह दे रहे हो, उन्नीस दे रहे हो, कसम से मुझे यहां पे बुरा लग रहा है यार। यार मैं भी इंसान हूं, मैं भी इतने दिन पढ़ाया, लेकिन इस तरीके से जवाब दोगे तो बुरा लगता है यार। अगर तुम बताओ तो बोले ये तुमने नहीं देखा है कि वन रो, मतलब यहां पे पूरा रो ऐड कर लेते हैं, फिर मल्टीप्लाई बाई कॉलम कर देते हैं, इसमें सारा रो ऐड कर लेंगे वन टू थ्री, और ये ये कहां भूल गए मेरे लाल, कहां भूल गए मुझे बताओ। अब इतना अंड बंड जवाब दोगे तो इस पृथ्वी से तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। फिर मेरी बात गलत लगी, इतना अंड बंड जवाब दोगे तो भाई साहब मेरा दिल बैठ जाएगा मेरे लाल। परसों पेपर है, पहले आओ गले लगो, हमको सांत्वना दो कि नहीं सर हमसे गलती से गलती हो गई। इधर आओ, उनतीस उनतीस जवाब दे रहे हो, चौदह सत्रह उन्नीस दे रहे हो, इसका जवाब इसमें और कहां आयत बन रहा है मेरे लाल। ऐसा मत देना, गुरुजी कम, कमजोर दिल के हैं। हाँ हम बहुत कमजोर दिल के हैं, अंडबंड जवाब मत देना, हमारी स्पीड स्लो हो गई भाई। हे भगवान, जमीन फट जाएगी, हम समाहित हो जाएंगे। जल्दी से बताओ आंसर कितना होगा, जल्दी से बताओ। अभी गलत मत करना बेटा, अभी कम से कम एक बार में सही जवाब देना। जल्दी से सोचो, ग्यारह सेकंड है तुम्हारे पास, जल्दी से सोचो। पहले मेरी दो सेकंड बात सुन लो, इधर आओ, दो सेकंड सुन लो फिर चले जाना। सुन लो इधर। बोले क्या महाराज, जब भी तुमसे पूछे कि इसमें कितना ट्रायंगल है तो इसको छूते कैसे है सरकार, पहले देखो। उसने बोला ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है। तो हमने क्या किया, चार का दो गुना कर दिया, चार दूना आठ हो गया। बोले हाँ सर, यहां पे भी अगर आठ ट्रायंगल है, एक दो तीन चार दूना आठ, तो यहां पे भी आठ ट्रायंगल होगा। और जब भी कोई लाइन के दो चतुर्भुज को जोड़े तो दो ट्रायंगल हम अलग से गिन लेते हैं, ये वाला दो ट्रायंगल और गिन लेते हैं ये वाला, ताकि तुम लोगों को ऐसा ना लगे। आठ आठ सोलह और ये दो अट्ठारह, यानी टोटल अट्ठारह ट्रायंगल में अगर किसी को तकलीफ है तो हमको बताओ। पहले बताओ सबको समझ में आ रहा है ना अट्ठारह ट्रायंगल कैसे हुआ? आठ ट्रायंगल इसका, आठ ट्रायंगल इसका, बीच में लाइन किन्हीं दो चतुर्भुज को जोड़ रही हो चार चार के फॉर्मेट में, तो वो दो, अगर ये सब फर्जी की बातें नहीं जानते भाड़ में जाए। आठ आठ सोलह, ई वाला सत्रह, ई वाला अट्ठारह, अभी कोई कानून नहीं। अट्ठारह, अट्ठारह के बाद ये वाला उन्नीस, ये वाला बीस और ये वाला इक्कीस, इक्कीस। अब इक्कीस के बाद अगर तुम छटपटाए, इक्कीस के बाद अगर तुम जरा सा छटपटाए तो ये याद रखना कि इसमें तुम्हारे जीवन का दुर्भाग्य है। इक्कीस मतलब इक्कीस। और ये जो बाईस तेईस जवाब देते हैं ना, ऐसा नहीं कि इनका गिनने पे बाईस तेईस आता है, इनका इक्कीस ही जवाब आता है, लेकिन सोचते हैं गुरुजी बाईस लगा दो, हम ही एक आध कहीं भूल गए होंगे। हम बार बार कहते हैं बेटा जी अगर गिनना पैटर्न से है तो वो कभी गलत हो ही नहीं सकता। स्याही पेन पुस्तक, स्याही पेन पुस्तक, स्याही पेन पुस्तक, तुम में से 90% लोग आज वेन डायग्राम गलत करोगे। पता नहीं आज तुम लोग क्या खा के बैठे हो मेरी क्लास में, आज सब के सब 90% गलत करोगे। बाप रे बाप, आज क्या खाए हो रे, 90% गलत करोगे, 90% गलत करोगे। अब ऐसा करोगे तो कैसा काम चलेगा? देख रहे हो क्या जवाब दे रहे हो, इस तरीके से करोगे। आज भगवान कसम मुझे लग रहा है कि तुम लोग क्या खा के बैठे हो यार क्लास में। हाँ बिल्कुल सही बात है, ये जो ए जवाब दिए हो ना, हाँ मार मार के दांत तोड़ देंगे, ये सब का सब गलत है। स्याही पेन में होती है ना, याद रखना, स्याही पेन और पुस्तक, स्याही पेन और पुस्तक, यही ये जिस टेस्ट से मैंने निकाला है, यही सोच, ये तीनों अलग-अलग हैं। इंक जब पेन के साथ मिलती है तो किसी किताब का निर्माण होता है, बिना पेन के कोई किताब नहीं बन सकती। ब्लैंक पेज को कभी किताब नहीं कहते हैं। इंक जब पेन से मिलेगी तो पेन मिलके किताब का निर्माण करेगी। ये तीनों अलग-अलग हैं, ये बात याद रखना। यही चीज, यही चीज आज एग्जाम में सब गलत करके आए हैं। मैं आपसे बार-बार आपसे बोलता हूं ना कि आपका एग्जाम नजदीक है, इस समय आरएनडी नहीं की जाती। और ये प्रीवियस ईयर पेपर का स्क्रीनशॉट है, ये भगवान कसम मैंने अपने हाथ से नहीं बनाया है। मैं ये चाहता हूं कि एसएससी जीडी का जो पेपर पिछला साल हुआ है, तुम अगर एग्जाम सेंटर में घुसो तो लगे ये मास्टर साहब की केवल क्लास के क्वेश्चन है। जल्दी से सोचो इसको क्या होगा। अब तुम खुद सोचो, अगर मैं तुमसे कहूं, अगर मैं तुमसे कहूं, अगर मैं इसको भूल जाता हूं तो 16 का, अगर 16 का मेरी बात सही लगे तो समर्थन करना, ये जो 16 का अगर मैं 3 गुना करूं और प्लस 1 कर दूं तो 16 तीन अड़तालीस एक उनचास हो जाएगा। हाँ या ना, आराम से बताना। 16 का 3 गुना करके प्लस 1 जोड़ दूं, अगर मैं 29 का 3 गुना करूं और प्लस 2 जोड़ दूं, मुझे कैसे ये आभास हुआ? 9 त्रिक सत्ताईस, 27 आया, 9 त्रिक सत्ताईस और 7 2 9, यूनिट डिजिट 9 आ रहा है। 9 त्रिक सत्ताईस 7 2 9, यानी इसका मतलब है कि यहां पे 89 आएगा। सहमत हो मेरी बात से, है ना? तो पहले 16 का 3 गुना प्लस 1, 29 का 3 गुना प्लस 2, यानी ऐसे किसी संख्या का है जिसका हम क्या करेंगे, 3 गुना, 3 गुना प्लस 3। तो ये भी हम कह सकते हैं कि पंद्रह, पंद्रह तीस तिया पैंतालीस, पैंतालीस में 3 जोड़ेंगे 48, यानी यहां पे अगर 48 हो जाए, क्यों? क्योंकि 5 से 15 एक 16, 9 त्रिक सत्ताईस दो उनतीस, तो पंद्रह तिया पैंतालीस तीन अड़तालीस, अड़तालीस का 3 गुना करेंगे 147। पहले बताओ समझ में आया कि नहीं? और don't underestimate the power of this type of question, रगड़ेगा तो जुकाम हो जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? और मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि अतुल अवस्थी की भैया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, लेकिन कल जब पेपर निकलना है तो बताना कि सर मजा आ गया, ठीक है ना।
ठीक है ना। अब चलो आगे चलते हैं। जैसे ये सवाल है बेटा जी, it's a very very, इसको प्लीज अंडर एस्टिमेट मत करना, ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन में सभी बच्चे हार जाते हैं। अगर तुम नहीं कर रहे हो तो हम तुमको समझा दे रहे हैं, मेरी सुन लो। जैसे यहां पे देखो तुम कैसे क्वेश्चन करते हैं, देखो जब बड़ी संख्या है कोई कैलकुलेशन नहीं किया जाता बेटा, कोई जब बड़ी संख्या आ जाए, पांच पांच नंबर की बड़ी संख्या, इसका सिर्फ एक आंसर आएगा, लिख लो किसी कॉपी पे, सिर्फ एक आंसर आएगा। वो आंसर क्या आएगा, eight plus three plus one plus one plus one, यानी तीन तीन छह और आठ छह, सॉरी यहां पे पांच है, पांच दो, पांच दो सात, सात तीन दस आठ अट्ठारह, इनको जोड़ेंगे अट्ठारह आया, ठीक है ना। अब क्या है, four plus three plus two plus one plus seven, यानी सात तीन दस, चार चौदह और तीन सत्रह, यानी इनको जोड़े तो सत्रह आया। फिर five plus four plus two plus one plus five, यानी चार दो छह, पांच ग्यारह, बारह पांच सत्रह, यानी यहां पे भी सत्रह आया। तो ये कंफर्म है, इसको भी सत्रह ही आएगा, ये भी सत्रह, ये भी सत्रह और ये अलग हो जाएगा। यार बताओ ना कि मैं भाग रहा हूं क्या, किसी को जल्दी जल्दी लग रहा है क्या? मैं कह रहा हूं इन सारे नंबरों को जोड़ोगे सत्रह आएगा, इसको जोड़ोगे तो सत्रह, इसको जोड़ोगे तो सत्रह, इसको जोड़ोगे तो सत्रह, लेकिन इसको जोड़ने पे अट्ठारह आ रहा है। क्या ये बात सही है? मतलब इस टाइप का भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। और सबसे ट्रेंडिंग सवाल पता है क्या है एसएससी जीडी में? तुम हमसे एक एक लाख की शर्त लगा लो, बढ़ाओ हाथ। अगला सवाल मैं दिखाने जा रहा हूं, एक एक लाख की शर्त लगा लो, दो से तीन नंबर का सवाल वो आना ही आना है, ये डैम श्योर है। लगा लो हाथ बढ़ा के शर्त। और कल जो परसों पेपर देने जाओगे लिख के ले लेना, अगर ये पेपर आउट सवाल ना आए जाए तो कौन सा, ये समीकरण का सवाल पिछली बार सात नंबर का आया था, छह से सात नंबर का सवाल पिछली बार छह से सात नंबर का सवाल आया था और सारे बच्चे इस पे अंडर एस्टिमेट करके गए थे। जल्दी से सोचो इसका आंसर क्या होगा। और ये याद रखना, ये सिर्फ कैलकुलेशन बेस है, हम तुमको समझा दे रहे हैं, इसमें सबको एक एक तुम्हें रखना ही पड़ेगा। उसने किया क्या है, उसने छह और चार को आपस में एक दूसरे के स्थान से पलट दिया है, यानी जहां छह था वहां चार कर दिया, जहां चार था वहां छह कर दिया, ठीक है ना। तो अब ये किया कैसे, सोलह माइनस चार प्लस ये बारह गुणे तीन बटा छह है, ऐसे है। तो ये हो गया तीन दूना छह और दो छह का बारह। तो यहां पे ये देखो सोलह प्लस दो हो गया और ये अट्ठारह बिल्कुल सही जवाब हो गया। और ये मैं फिर कह रहा हूं, अभी भी मैं तुमसे कह रहा हूं, अगर अभी भी कहीं लापरवाही किए हो तो आज प्रीवियस ईयर पेपर उठा के इसके आज कम से कम पचास सवाल लगा लेना रात में, आज इसके पचास सवाल जरूर लगा लेना, लगाओगे या नहीं? और अगर मैं ये भी कह रहा हूं कि मेरे ऊपर विश्वास ना हो तो अभी नेट से देख लेना या प्रीवियस ईयर पेपर देख लेना, ये क्वेश्चन जरूर तुम्हारे एग्जाम में आएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा और कम से कम पांच से छह नंबर आएगा। इसका आंसर बताओ कैसे करोगे? मैंने तुमको इसकी बहुत ही तबाही ट्रिक बताई है बेटा, और अगर अभी भी तुम इसको ना पुराने बच्चों की तरह किए तो कतई इस सवाल को तुम छूना नहीं बेटा। मैं फिर बता रहा हूं, अगर यह सवाल तुम्हारे एग्जाम में आया, मैं फिर तुमको बता रहा हूं, जरा मेरी बात सुनना। ये देख रहे हो, दो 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 दो, ये two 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 same है, तो यानी आप इसको काट दो। अब अगर बात करें यू, तो यहां पे क्या है नाइन, क्या है नाइन, और नाइन केवल एक ही जगह है, यानी ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ठीक है ना। और पीछे की अगर हम बात करें तो प्लस और प्लस को क्या कहा गया है आठ, यानी पीछे आठ होना चाहिए, यानी ये चला गया। चौथा बिल्कुल सही जवाब होगा। ऑप्शन से क्वेश्चन पूरा का पूरा करने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन खुद कहता है कि मुझे यहां से सॉल्व करो, मेरा काम हो जाएगा। इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ क्या होगा, जल्दी से बताओ। हो जाए तो मुझे बताना कि हाँ सर हमसे हो जाएगा, नहीं हो रहा है तो एक बार हमको टोक दो कि हाँ सर हमसे नहीं हुआ। जल्दी से सोचो। एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये सवाल तुमसे कई बार पूछे जाएंगे। अब जानते हैं उसने क्या किया, कुछ भी नहीं किया, उसने यहां पे सिर्फ एक ही काम किया है, यहां पे three plus one plus five plus five किया है, तो तीन एक चार, पांच चार नौ पांच चौदह, इसलिए यहां पे चौदह आ गया। यानी अगर ये मैथ वाले देख लें तो पागल हो जाएंगे कि बाप रे बाप, इकतीस को ऐसे भी लिख सकते हैं, three plus one plus five plus five, चार चार आठ एक नौ, दो एक तीन, चार तीन सात पांच, बारह, यानी बारह बिल्कुल सही जवाब है। अब बताओ जिनका गलत हो रहा है, क्या आज स्पीड सही है? इस तरीके के क्वेश्चन होने चाहिए, ऐसे क्वेश्चन समझ में आने चाहिए, हाँ या ना? और अगर इस तरीके के क्वेश्चन अंडर एस्टिमेट करोगे तो ये याद रखना तुम्हारे लिए सबसे गलत बात होगी। मैं फिर से आपको समझाए दे रहा हूं, ठीक है ना। इसका आंसर बताओ। चार्ल कॉर्नवालिस, डाल, लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड कर्जन, तो यहां पे सबसे आगे किसका नाम आना चाहिए? ये तो तुम्हारे जीएस का सवाल है ना, ये तो जीएस का सवाल है, ये तो आशा करते हैं आ ही जाना चाहिए। अब जरा देख लेना, यहां सबसे आगे आना चाहिए वॉरेन हेस्टिंग का, जो सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी था इनका। चार्ले कार्निवालिस अठारह सौ पांच, लॉर्ड डलहौजी की बात करें अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन, लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ, लॉर्ड कर्जन अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पांच, ठीक है ना। तो ये बात याद रखना, यहां पे सबसे पहले आएगा वॉरेन हेस्टिंग। क्या आएगा? Warren Hastings. आगे चलते हैं। अलार्म घड़ी बारह बार बजने में तैंतीस सेकंड का समय लेती है, तो आठ बार बजने में कितने का समय लेगी? अगर बारह बार बजने में तैंतीस समय, तैंतीस सेकंड का समय लेती है तो ये बताओ आठ बार बजने में कितने का समय लेगी? अच्छा एक बात बताओ, कोई भी चीज अगर बारह बार बज रही है तो उसमें कितने अंतराल आए होंगे? तो किसी भी चीज के बारह बार बजने में, ये याद रखना, किसी भी चीज के बारह बार बजने में टोटल ग्यारह अंतराल होते हैं, गैप होते हैं जिसे ग्यारह अंतराल होते हैं। तो इस क्वेश्चन को कभी भी अगर ये बजने वाला क्वेश्चन आए ना, इसे लिख लेना कॉपी में कहीं, इसे कॉपी में कहीं लिख लेना। अगर कहीं अलार्म बजने वाला क्वेश्चन आए, अलार्म बजने वाला क्वेश्चन आए, तो ये बात याद रखना कि ये ग्यारह अंतराल होता है बारह बार बजने में, यानी ग्यारह अंतराल में कुछ तैंतीस सेकंड का समय लगता है। वो ये कहना चाह रहा है कि ग्यारह अंतराल में तैंतीस सेकंड का समय लगता है, तो एक अंतराल में तैंतीस बटा ग्यारह हो जाएगा, यानी ग्यारह तिहाई तैंतीस हो जाएगा। तो उसी तरीके से आठ बार बजेगा तो आठ बार में कितने अंतराल होंगे? सात अंतराल होंगे। आठ बार में कितने अंतराल होंगे? सात अंतराल होंगे। तो इसमें सात का गुणा कर दीजिए, सात त्रिक इक्कीस सेकंड का समय लगेगा।
सात त्रिक इक्कीस सेकंड का समय लेगा। तो किसी चीज का गैप होता है ना, किसी बार के बजने का उसमें गैप होता है कि 12 बार बजने में 11 का गैप है, तो 8 बार बजने में कितने का गैप आएगा। चलो ये बताओ। अब याद रखना कि इस बार एग्जाम में तुम्हारे ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तुम लोगों ने हमेशा आपसे पूछा जाता है नौ बज के बारह मिनट में क्या हो रहा है, लेकिन हो सकता है इस बार क्वेश्चन पूछा जाए कि नौ बज के बारह मिनट छत्तीस सेकंड हो रहा है, तो बताओ समय क्या हो रहा होगा। तो ये बात लिख लेना कि अगर घड़ी बारह घंटे की है तो ग्यारह साठ से तो तुम्हारे गुरुजी पढ़ाए ही हैं, चौबीस घंटे की घड़ी है तो तेईस साठ से तुम्हारे गुरुजी पढ़ाए ही हैं। लेकिन अगर परीक्षा में कुछ नया आ जाए तो उसके लिए पेटी मजबूत रखना, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना कि अगर घंटे मिनट और सेकंड के अगर सुई आ जाती है तो ग्यारह उनसठ साठ से माइनस करेंगे। किससे माइनस करेंगे? ग्यारह उनसठ साठ से माइनस करेंगे, ये बात याद रखना। इसको कहीं लिख लेना कॉपी में, इसे ग्यारह उनसठ साठ, तो स्वाभाविक बीस को साठ से माइनस करेंगे चालीस आएगा, चालीस केवल पहले में ही है, पहला सही हो जाएगा। लेकिन ये बात याद रखना, ये तुम्हारे काम आएगी, ग्यारह उनसठ साठ से माइनस करना है। इसमें बताओ कौन सा अलग है, इसमें बताओ कौन सा अलग है, फटाक से बताओ कौन सा अलग है। यानी आज हम लोग अभी तक 40 सवाल कर चुके होंगे, इसमें अपने अपने मार्क्स जल्दी से बताना किसके कितने, फिर हम तीसरा सेट शुरू करेंगे, तीसरा सेट शुरू करेंगे। अब यहां पे जरा देखो, अगर हम आपसे बोले कि यहां पे अगर हम बात करें तो कितने हैं, तीन पे लगा हुआ है, मतलब लाइन पे लगा हुआ है, यहां पे भी ये लाइन पे लगा हुआ है, ये भी लाइन पे, लेकिन ये क्या है, वर्टेक्स पे है, यानी चुकीले पे सारी चीजें केंद्रित हैं। ये सब के सब एजेस पे हैं, वो वर्टिकल पे हैं। ये मान लो ये सब लाइन पे है, वो चुकीला जो है कॉर्नर है उस पे है, इस वजह से बी अलग हो जाएगा, ठीक है ना। इसको चलते हैं, इसमें से कौन सा है जो अलग है, दो हजार साल, सत्रह सौ साल, दो हजार चौबीस, सोलह सौ। चलो आज का ये सबसे शानदार सवाल मैं मान लेता हूं कि जिसको जानते हुए भी आप गलत जवाब दोगे, जहां आप एग्जाम में ये परेशान हो जाओगे कि मुझे आखिर इसमें टिक करूं तो मैं करूं क्या। पता है ये अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो चाहे जितना ब्रिलियंट लड़का हो उसका दिमाग ऐसा घूमेगा कि उसको एक बार याद आएगा कि सर अब बताइए इस जगह पे हम आंसर करें तो क्या करें। जल्दी से सोचो। पता है उसने क्या किया यहां पे, उसने कहा है कि इसमें कौन सा अलग है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये सब सेंचुरी है, यानी ये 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 क्या है, शताब्दी है, ये क्या है, शताब्दी है, इसे हम कहते हैं शताब्दी, ये शताब्दी है। लेकिन जो ये है ये वर्ष है। वर्ष और शताब्दी में फर्क होता है, हर वर्ष के पीछे डबल, शताब्दी के पीछे डबल जीरो होता है, सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, ये शताब्दी है। लेकिन ये क्या है, वर्ष है, ये क्या है, वर्ष है। तो कई बच्चे सोचेंगे सर मैंने तो सी लगाया है, मेरे हिसाब से सी होना चाहिए, लेकिन आपको मैं बता दूं कि जो लिपि अधिवर्ष होता है वो चार सौ से डिवाइड होता है, ये भी चार सौ से डिवाइड है, ये चार से डिवाइड है और ये चार सौ से डिवाइड है, यानी इन सब में फरवरी उनतीस की होगी। यानी दो हज़ार चौबीस की बात करें या सोलह सौ की बात करें या दो हज़ार की बात करें, इन सब में फरवरी कितने की होगी, इन सब में फरवरी उनतीस की होगी। लेकिन सत्रह सौ सामान्य वर्ष है, यह याद रखना, इसमें तीन सौ पैंसठ दिन ही होंगे साल में, बाकी में सब में तीन सौ छाछठ होंगे, इसमें तीन दिन ही होंगे, ये बात याद रखना। तो परीक्षा में डसने के लिए काफी व्यवस्था लगाई जाती है कि आपको क्वेश्चन टफ ना दें, लेकिन जानबूझकर दो, जैसे ना नारंगी है, संतरा या रंग, तो तुम लोग जानबूझ के ऐसा ऑप्शन देते हैं कि आने वाले क्वेश्चन को भी तुमको डिप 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 कच्ची नीम की सड़क बाबू धड़क धड़क करना पड़े कि नारंगी क्या है, रंग या संतरा। तो अब तुमको जानबूझकर इतना नियरेस्ट ऑप्शन देते हैं कि आखिर बच-, बच्चा जाए तो जाए कहां। तो ये बात याद रखना, ये इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखना। तो यहां पे दूसरा टेस्ट समाप्त है तो तीसरा शुरू, दूसरा टेस्ट समाप्त है और ये याद रखना आज बात स्पीड की होगी, याद रखना। मैं तीसरा टेस्ट शुरू करने जा रहा हूं, अगर अब भी आप में दम है तो मुझे बता दो। Test three, are you ready? Test three के लिए सभी तैयार हो? बता दो, टेस्ट थ्री शुरू करने जा रहा हूं, सभी तैयार हो? अगर हम कितना भी दस क्वेश्चन भी कर लेंगे, चालीस सवाल हम कर चुके हैं, चालीस सवाल कर चुके हैं, बोलो हां या ना? लेकिन वेल डन, बहुत ही शानदार, चालीस सवाल कर चुके हैं और तीसरा टेस्ट शुरू कर रहा हूं। तीसरे टेस्ट का ये रहा आज का पहला सवाल, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होना चाहिए तीसरे टेस्ट का। अगर मान लो, आ, सात बजे तक अगर हम कुछ भी सवाल कर लेते हैं तो भी अपना काम हो जाएगा। अब जरा सा सोचो, अगर मैं आपसे कहता हूं, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे कहता हूं कि यहां पे बीस है और यहां पे नौ है, तो हम क्या करते हैं कि बीस में अगर नौ को घटा देते हैं तो ग्यारह आता है और ग्यारह का स्क्वायर कर देते हैं तो एक सौ इक्कीस हो जाता है। बोले हाँ। अगर चौबीस है, चौबीस में से ग्यारह घटा देते हैं तो तेरह हो जाता है, तेरह का स्क्वायर हो जाता है तो एक सौ उनहत्तर हो जाता है। अगर ये होता है कि अगर बत्तीस है, बत्तीस में सत्रह घटा दिए तो सात पांच बारह है और यहां पे पंद्रह है, तो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा। क्या ख्याल है? पंद्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ पच्चीस हो जाएगा। सहमत हो मेरी बात से? पहला सवाल। दूसरा सवाल पे आ जाओ, इसमें कुल कितने ट्रायंगल हैं? देखिए किसमें कितना है दम, कितने ट्रायंगल है। एक बार में कितने लोग सही बताने की हिम्मत रखते हो कि सर हमने जो बता दिया उतने ही ट्रायंगल होंगे? जल्दी से बताओ कितने ट्रायंगल हैं। और एक बात याद रखना, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट तुम्हारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा और हंड्रेड परसेंट ये एग्जाम में सवाल आएगा। अब जरा सा सोचो, अगर मैंने कहा कि कितने ट्रायंगल है तो ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, और इसकी बात करूं तो ये पांच है, ठीक है ना। और फिर इसकी बात करूं तो ये पांच है, इसकी बात करूं तो ये पांच है, इसकी बात करूं तो ये पांच है। क्या बीस ऑप्शन में है? तो पांच चौक बीस हो गया, त्रिभुज तो यही हो गया। अब अगर हम आपसे बोले और कोई त्रिभुज इसमें बन रहा है, हमको तो बीस के अलावा एक भी त्रिभुज नहीं दिख रहा है। एक दो, एक दो तीन चार पांच, पांच चौक बीस, बीस के अलावा और कहीं इसमें त्रिभुज ही नहीं, ऑप्शन गलत है, बीस ही आएगा। एक कह रहा है चौबीस आएगा, बाकी चार त्रिभुज कहाँ है बेटा? चार त्रिभुज और कहां बन रहा है हमको जरा बताओ, चौबीस कहां कैसे होगा? अगर तुमने बीस गिनने पे आया, एक कह रहा सर छत्तीस होगा, एक कह रहा सर चालीस होगा, मतलब अंड बंड जवाब देते समय भी हमको एक बार बताओ कहां है, होगा तो इसी में ना होगा। मैं कह रहा हूं एक दो तीन चार और ये बड़ा वाला पांच, तो हमने कह दिया पांच ये है, पांच ये है, पांच ये है, पांच ये, ये सारे डायग्राम सेम है ना, तो पांच चौक बीस हो गया। हमको और दिखाओ कहां है चौबीस, चालीस कहां है, तीस कहां है। ऑप्शन गलत है मेरे भाई, ऑप्शन गलत है। बीस के अलावा एक ट्रायंगल दिखाओ कहां है, एक, एक एक्स्ट्रा ट्रायंगल, बीस ही है, ऑप्शन गलत है, याद रखना ऑप्शन गलत है। इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। यानी आज हम लोग 40 सवाल कर चुके हैं, अगर हम 50 सवाल भी कर लेते हैं तो सोचो एक घंटे में 50 सवाल, और तुम्हारे एग्जाम में आएंगे सिर्फ 20 सवाल, तुम्हारे एग्जाम में आएंगे सिर्फ 20 सवाल। अब जरा मुझे ये बताओ, अगर मैंने कहा कि आंसर क्या होगा, 4 में 1 जोड़ा तो 5 आया, 2 में 1 जोड़ा तो 3 आया, 3 में 1 जोड़ा तो 4 आया, 4 में 2 जोड़ा तो 6 आया, 3 में 2 जोड़ा तो 5 आया, 3 में 5 जोड़ा तो 8 आया, 3 में 2 जोड़ा तो 6 आया, 4 में 3 जोड़ा तो 7 आया, 5 में 3 जोड़ा तो 8 आया, यानी 6 7 8। बोलो बात सही है? 4 1 5, 2 1 3, 3 1 4, 4 2 6, 3 2 5, 5 3 8, तो 3 2 6, 4 3 7, 5 3 8। ऐसा तो ऑप्शन भी, भी नहीं है, लेकिन 6 7 8 जिसमें हो उसी को हम लगा देते हैं। 6 7 8 वाला ऑप्शन ही नहीं लो। एक और मिस्टेक, अब तो एक और मिस्टेक हो गई, अब क्या करें, रीजन बताओ। तो बोले सर ये 3 2 5 होगा, यही मिस्टेक करके आप फिर मामला खराब कर देते हैं। 3 2 5 होगा, 5 7 8 होगा, वो मैंने 3 2 6 कर दिया था। चलो इसका बताओ, ट्यूलिप है, डहलिया है, चमेली है, गुलाब है। अच्छा देखें किसका दिमाग तेज चलता है, ट्यूलिप, डहलिया, हाँ वो मैंने गलत कर दिया था। ट्यूलिप, डहलिया, चमेली और गुलाब, इसमें से कौन सा अलग है? अच्छा देखो तुम लोगों गुलाब के अलावा और चमेली भी तुम ठीक से फूल भी नहीं याद कर सकते, चमेली कैसा दिखता है। तुम लोगों को कसम है झूठ मत बोलना, आंख बंद करो, चलो चमेली बताओ कैसा दिखता है। तुम लोग चमेली का फूल अगर याद भी करके बता दो कि सर इस कलर का होता है तो हम मान जाएंगे। तुम इसमें गुलाब के अलावा कोई दूसरा फूल जानते ही नहीं हो, और परीक्षा में आ गया तो एक ही विकल्प होगा कि इसको छोड़ना पड़ेगा। तुमने अगर मैं कह दूं ट्यूलिप कैसा दिखता है तो तुमको मैं आपको एक बार पहले इसीलिए मैं सोचता हूं कि मैं बता दूं, यह है ट्यूलिप का पौधा, ऐसा दिखता है, इसमें महक वहक कुछ नहीं होता, ये गुलदस्ता बनाने के काम आता है। ये होता है डहलिया, ये होता है जैस्मिन, और ये होता है याद रखना गुलाब। अब बताओ ये तीनों फूल है, इनमें से कौन सा फूल अलग है? यानी ये ट्यूलिप है, ये डहलिया है, ये चमेली है, ये गुलाब है। अभी बताओ इसमें से कौन सा अलग है, इसमें से बताओ कौन सा अलग है। ये चीज याद रखना, इसमें भी सुगंध होती है, इसमें भी सुगंध होती है, इसमें भी सुगंध होती है, लेकिन डहलिया में सुगंध नहीं होती है, डहलिया में कोई सुगंध नहीं होती है, ये बात याद रखना। आगे चलते हैं, इसमें कुल कितने ट्रायंगल हैं फटाक से बताओ। How many triangles, how many triangles are there in this given figure? इसमें कुल कितने ट्रायंगल है फटाक से बताओ। अगर मैं तो अब एग्जाम तुम्हारे सामने, अगर मैं तुमसे पूछूं कि ट्रायंगल कितना है तो ये बात याद रखना, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पांच है, ये छह है, ये सात है, ये सात सूखा सूखा है। अगर हम इसकी बात करें तो ये वाला आठ है, हम इसकी बात करें ये वाला नौ है, हम इसकी बात करें ये वाला दस है, और जो सबसे बड़ा वाला है ये ग्यारह है। जो सबसे बड़ा वाला है वो ग्यारह है, तो जो सबसे बड़ा वाला है वो ग्यारह है, ये बात याद रखना। आगे चलते हैं, इसमें कुल कितना ट्रायंगल है? आशा करते हैं इसमें तो ट्रायंगल बता ही लोगे। इसमें कुल कितना ट्रायंगल है? अब तो परीक्षा पास है,
जो नहीं पढ़ रहे हैं क्या?
अभी बताओ इसमें कुल कितना ट्रायंगल है, ये याद रखना। अगर इसमें ट्रायंगल बता दिए तो फिर काम हो जाएगा। इसमें कुल कितना ट्रायंगल है जल्दी से बताओ। अगर हम तुमसे बताएं इसमें कुल ट्रायंगल है तो तुम यही बोलोगे ना, देखो कुछ नहीं करना है, एक दो तीन चार, इसका दो गुना कर दो, चार दूना आठ हो गया, इसमें भी आठ कर दो, आठ आठ सोलह हो गया। सोलह के बाद एक लाइन, ये जब किन्हीं दो वर्गों को जोड़े तो ट्रायंगल बन ही नहीं रहा। ये कोई ट्रायंगल है? इसको ऐसे ट्रायंगल बोलोगे तो यहां पे सिर्फ सोलह ट्रायंगल है। ज्यादा होशियारी हमेशा परेशान होती है, याद रखना सिर्फ सोलह ट्रायंगल है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। ये देखो एक दो तीन चार दूना आठ और आठ आठ सोलह ट्रायंगल है, ये बात याद रखना। टोटल सोलह ट्रायंगल है इसके अंदर, ठीक है ना, सोलह ट्रायंगल है, ये बात याद रखना। आगे चलते हैं, इसका आंसर बताओ। एक तो रिपीटेड सीरीज कर ही लो। अगर आपसे बोलता क्या मैं करके बता देता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो पांच तीन पंद्रह है, तो पंद्रह का गुणनखंड क्या होगा, पांच गुणे तीन, तो एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ठीक है ना। तो हम देखते हैं okay double okay, okay double okay, okay double okay, तो यानी यहां पे चार बार ओ जहां पे होगा वही तुम्हारा आंसर सही है। Okay double okay, okay double okay, okay double okay, यानी ये याद रखना आंसर सही हो जाएगा। यानी इसको बस गिन लेते हैं, उसका गुणनखंड कर लेते हैं, सीधा जवाब। इसमें कुल कितने ट्रायंगल है जल्दी से बताओ। यानी अगर आज आप पचास सवाल कर रहे हैं एक घंटे में, तो इसका मतलब आपके एग्जाम में reasoning का सिर्फ बीस सवाल आएगा, reasoning का सिर्फ बीस सवाल आएगा। और आज आप पचास सवाल कर रहे हैं तो लव you to वाला तो काम है ही। जल्दी से सोचो, ये जल्दी से सोचो। और ये याद रखना कि एग्जाम में ये जरूरी है, बहुत जरूरी है। आपको ट्रायंगल बता दें, स्टार दो तरीके का होता है। एक ये वाला स्टार होता है जिसमें दस ट्रायंगल होते हैं, और ये वाला जो स्टार होता है इसमें आठ ट्रायंगल होते हैं। ये बात याद रखना, इसको एक बार याद कर लो, पूरे मानव जीवन काम आएगा। तो यहां पे ये आठ हो गया, आठ के बाद नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह, ये याद रखना इसमें चौदह है। ये दोनों स्टार याद कर लो, इसमें आठ होते हैं, इसमें दस होते हैं, ठीक है ना। लिख लो कहीं कॉपी में या कहीं कहीं पे भी बना लो, ये हमेशा याद रखना चौदह ही होंगे। इसका आंसर बताओ क्या होगा। पहली बात तो एक चीज देख लो, जहां ये दोनों ऑप्शन आ जाए, जहां नो और ऑल लिखा हो, तो एक बात दिमाग में डाल लो, इस पृथ्वी पर कोई अभी तक पैदा नहीं हुआ जो इस ऑप्शन को सही कर दे। अगर जहां ये दोनों हैं तो ये ऑप्शन तो सही हो ही नहीं सकता। ये दोनों के दोनों राक्षस हैं, दोनों नेगेटिव हैं, दोनों राक्षस हैं, ये देवता है और ऊपर दोनों राक्षस। अभी तक मैंने सॉल्व भी नहीं किया है, सिर्फ क्वेश्चन देखा है, तो यानी ये भी नहीं हो सकता। अब तुम्हारे पास ये दोनों बचा। अब उसने बोला कोई बैट बॉल नहीं है, कोई बॉल, तो बैट और विकेट का कोई लेना देना नहीं है बेटा, मैं तुमको दिखा दे रहा हूं कैसे। अगर ये बैट है, ये याद रखना, कोई बैट बॉल नहीं है, ये याद रखना, और कोई बॉल विकेट नहीं है। एक बंदा था अपने, एक बंदा ये वाला लड़का है जिसने अपने ऑफिस में मारपीट कर ली और उसी गुस्से में गया अपने मोहल्ले में मारपीट कर ली, तो ऑफिस वाले और मोहल्ले वाले कोई लेना देना नहीं है। तो याद रखना बैट और विकेट का आपस में कोई लेना देना नहीं है, ये दोनों नाइदर नॉर हो जाएगा, ना ही पहला ना ही दूसरा, ठीक है ना, ना ही पहला ना ही दूसरा।
चलो एक ये क्वेश्चन बता दो, यानी आज आपने टोटल 50 सवाल किए हैं, यानी एक घंटे में 50 सवाल किए हैं, तो बताओ कल 60 के लिए तैयार हो? एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ, कल 60 सवाल शाम 6 बजे, कल 60 सवाल शाम 6 बजे के लिए तैयार हो? बोलो हाँ या ना। अगर जितने भी लोग हो तो कल 60 सवाल शाम 6 बजे करेंगे, अगर तैयार हो तो एक बार यस सर लिख दो कि कल शाम 6 बजे 60 सवाल करेंगे। बोलो कल शाम 6 बजे 60 सवाल करेंगे, बोलो अगर तैयार हो तो एक बार यस सर जरूर कह देना, ठीक है ना, यस सर, यस सर जरूर कह देना। बोलो सहमत हो मेरी बात से? तो चलो आज के लिए इतना ही रखते हैं। एक बार जाते थे लाइक तो कर दो यार, अभी तक जितना अगर आज के बोलते हैं ना कि आज के आनंद की जय, तो अगर आज आनंद आया तो जल्दी से एक बार अंगूठे वाला बटन दबा के लाइक कर दो सेशन को, और आज के आनंद की जय। और कल फिर हम लोग, लेकिन लाइक करना मत भूलना, लाइक तुम्हारी वो अटेंडेंस है जो आजीवन मेरे पास स्टोर रहती है, भले कॉपी में हम नहीं लिखते हैं, ये तुम्हारा जो लाइक है सेशन को जो लाइक करते हो, जहां पे 3825 लाइक है, जितने लोग लाइक करके जाते हो ये आजीवन मेरे पास स्टोर रहते हैं, क्योंकि जब जब ये दुनिया मेरा वीडियो देखेगी उस लाइक में तुम्हारा अटेंडेंस जिंदगी भर मेरे पास बना रहेगा। तो अब अगली क्लास ये याद रखिएगा आशुतोष सर की है, तो जल्दी से सारे लोग उस क्लास में मूव कर जाएं। और फिर मैं आपको बता दूं कि आज रैपिड रिवीजन सारे में है, ठीक है ना। अभी जैसे आशुतोष सर ने लगभग 200 सवाल पीट देंगे, 110% तुम्हारा प्रिपेयर हो जाएगा। फिर आज मैंने हिंदी में कोशिश की है कि 200 सवाल अगर मेरे से पिटा गया तो 200 सवाल हम लोग आज 8 बजे भी पीटेंगे, ठीक है ना। क्यों सर? आइए।
बिल्कुल, वो बात ये है ना कि एक लाइन नहीं कही जाती, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। सर कल बाल कटवाए, आज हम कटवा लिए, कल हम 200 क्वेश्चन पीटे, आज सर 200 क्वेश्चन पीट देंगे। तो ये हम लोगों का चलता है, क्योंकि भाई भाई किस बात के फिर, ठीक है। तो चलो 7 बजे वाले सेशन में अभी हम लोग मिलेंगे, फिर 8 बजे अतुल सर भी मिलेंगे। मतलब 7 से 9 ताबड़तोड़ करीब 400 सवालों का संगम होने वाला है, तो जुड़ेंगे उसमें, ठीक है। Thank you so much, जय हिंद, जय भारत।
बिल्कुल, तो जुड़िएगा जरूर। और ये जो चीजें हैं, हम ये चाहते हैं एग्जाम सेंटर से आप बाहर निकलें तो एक बार कम से कम हम भले आपके सामने ना रहें, लेकिन आप एक बार दिल से धन्यवाद मिले कि वाह रे सर लोग, आप लोगों ने सच में कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ा, हर क्वेश्चन रगड़ के सही करवाया है। So thank you so much. आज के लिए इतना ही, कल फिर शाम को 6 बजे हम जरूर मिलेंगे, ठीक है ना। तो 6 बजे कल 60 सवाल करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो thank you so much. मस्त रहो, खुश रहो, सलामत रहो, माता रानी खूब सद्बुद्धि दे, ऑलवेज बी हैप्पी।